सब्सक्राइब कीजिए हमारे channel english tutorials Ashish sir को और इस बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप पा सकें हमारे चैनल की लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है english tutorials Ashish sir पर। आज का ये editorial session six of March का एडिटोरियल सेशन यहाँ पर मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। सबसे पहला एडिटोरियल आपके सामने है लाइफ विदाउट जीएसपी। ये फर्स्ट एडिटोरियल सेशन जो आज का है, तो लाइफ विदाउट जीएसपी। देखिए, सबसे पहले तो बता दूं मैं आपको सेशन स्टार्ट करने से पहले कि डिस्क्रिप्शन में जो आपको लिंक दिए हैं उसके थ्रू आप Telegram पर ज़रूर जुड़ जाइए, कि Telegram पर जुड़ जाएंगे तो वहाँ पे आपको न्यूज़पेपर का जो पीडीएफ है वो वहाँ पे उपलब्ध होता है। साथ ही रेगुलर इंटरवल पर जो भी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, वो प्रोवाइड वहाँ पर करी की जाती हैं। एक आपको लिंक दिया है Ashish Classes ऐप का, अगर आपने अब तक डाउनलोड नहीं किया है उस ऐप को तो डाउनलोड ज़रूर कर लीजिए, ताकि आप वहाँ से क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं बहुत सारे, और वहाँ से भी एडिटोरियल को एक्सेस किया जा सकता है। एक और बात की जो SSC प्रीवियस ईयर पेपर्स की सीरीज़ हमारी चल रही है, उसमें आज हम 20 नंबर का पेपर वहाँ पे अपलोड हो जाएगा। तो 20 पेपर्स अब तक हो जाएंगे, मींस 500 क्वेश्चंस हम वहाँ पे डिस्कस कर चुके होंगे। तो बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है आपके लिए कि अगर आपने अब तक बाई नहीं किया है तो बाई कर लीजिए, ताकि आपका स्कोर, आप अपने आप का स्कोर बूस्ट कर सकें एग्जामिनेशन में, प्रीलिम्स एग्जामिनेशन, क्योंकि एग्जाम बहुत नज़दीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन। अगर ये सेशन आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, जो फ्रेंड्स अब तक नहीं जुड़ पाए हैं इस चैनल से, वो भी लोग देख पाएँ कि एडिटोरियल इस तरीके से भी सॉल्व हो सकता है। तो देखिए, लाइफ विदाउट जीएसपी है, तो सबसे पहले बता दूं मैं आपको कि जीएसपी एक्चुअल में क्या है। तो जीएसपी का देखिए डेफिनेशन यहाँ दिया हुआ है, generalise system of preferences. Generalise system of preferences को जीएसपी कहा गया है, शॉर्ट फॉर्म जीएसपी है, elaborate form generalise system of preferences है। मतलब प्रेफरेंसेस का एक सामान्य सा सिस्टम है। पसंद क्या है, प्राथमिकता किसको आप देते हैं, किसको प्रेफरेंस देते हैं, उसका एक जनरलाइज सिस्टम है, उसका एक सामान्य सा सिस्टम है, उसे जीएसपी का नाम दिया गया है। तो क्या कहा गया है इसमें? इसमें कहा गया है कि जीवन कैसा होगा जीएसपी के बगैर। India must not underestimate the impact of the US withdrawal of trade privileges. देखिए, आज के इस एडिटोरियल में एक और खास बात है कि आपको जो वर्ड्स इंपॉर्टेंट है, जो वोकेबलरी इंपॉर्टेंट है, वो वोकेबलरी अलग से आपको हाईलाइट करके दी हुई है। प्रिविलेज का मतलब क्या है देख लीजिए। प्रिविलेज का सिनोनिम हो सकता है प्रेरोगेटिव। क्या सिनोनिम हो सकता है? प्रेरोगेटिव। प्रेरोगेटिव इसका सिनोनिम है। प्रेरोगेटिव का मतलब होता है विशेषाधिकार, सौभाग्य, मतलब किसी एक विशेष तबके को, एक विशेष संगठन को, एक विशेष व्यक्ति को अगर आपने कुछ अधिकार दिए हुए हैं, इसका मतलब वो विशेष अधिकार केवल उसी तबके, उसी वर्ग के लिए है, उसी ग्रुप के लिए है, उसे हम प्रिविलेज के नाम से जानते हैं। तो कहा गया है कि India must not underestimate. Underestimate क्या है? अंडर एस्टिमेट का मतलब है कम समझना, किसी को कम समझ लेना, कम आंक लेने को अंडर एस्टिमेट, अंडर एस्टिमेट कहते हैं। इंपैक्ट जो शब्द है इसका मतलब होता है प्रभाव। तो भारत को अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए the impact of the US withdrawal.
जो यूएस की withdrawal of trade privileges, US ने क्या किया है, अमेरिका ने क्या किया है कि जो भारत को ट्रेड प्रिविलेजेस दिए हुए थे, व्यापार संबंधी कुछ विशेष अधिकार भारत को नवाजे गए थे यूएस के द्वारा, वो यूएस ने विड्रॉल करने का निश्चय किया है, तो उसका प्रभाव क्या पड़ेगा भारत पर? अगर यूएस अपने प्रभाव, अपने अधिकारों को, अपने विशेष अधिकारों को विड्रॉ कर लेता है तो उसका क्या प्रभाव पड़ेगा भारत पर? उस चीज़ को भारत को अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए, ये आपको सब हेडलाइन में बात कही गई है। ठीक है, आगे देखिए, the US has ultimately acted on, the US has ultimately acted on its threat to withdraw concessions. US ने अल्टीमेटली, यूएस ने क्या किया है कि US has ultimately acted on its threat to withdraw concessions. US ने अल्टीमेटली काम किया है, अंततः काम किया है किस चीज पर? Its threat to withdraw concessions. कि इसकी एक धमकी थी, एक थ्रेट थी यूएस की कि वो कंसेशंस को विड्रॉ कर लेगा। यूएस ने कहा था कि जो छूट हमने दी हुई है, कंसेशंस जो दिए हुए हैं, कंसेशंस का मतलब छूट होता है, उस छूट को हम विड्रॉ कर लेंगे। उसके अनुसार उसने कार्य किया है, एक्ट ऑन किया है। तो एक्ट ऑन एक ऐसी फ्रेजल वर्ब हुई जिसका मीनिंग है किसी सुझाव, किसी एडवाइस के अनुसार काम करना, किसी चीज़ के अनुसार काम करना। तो यूएस ने अंततः, अल्टीमेटली क्या है, पार्ट ऑफ स्पीच की अगर बात करेंगे तो ये एक यहाँ पे क्या है, एडवर्ब है। एडवर्ब क्यों है? क्योंकि एक्टेड ऑन यहाँ पे वर्ब है, तो वर्ब की विशेषता कौन बताएगा? एडवर्ब बताएगा, इसलिए यहाँ पे एडवर्ब का प्रयोग है। तो अमेरिका ने अंततः अपनी थ्रेट के अनुसार काम किया है, जिस थ्रेट में उसने कहा था कि वो कंसेशन को विड्रॉ कर लेगा, वो कंसेशंस जो उसने भारत, जो कंसेशन उसने ग्रांट किए हुए थे, स्वीकृत किए गए थे, किसके लिए दिए गए थे? वो ग्रांट किए गए थे भारतीय इंपोर्ट्स के लिए कि भारत अगर इंपोर्ट करेगा यूएस का सामान तो कुछ वहां पे छूट दी गई थी यूएस के द्वारा, उसको विड्रॉ करने की बात है। Under the generalise system of preferences, और वो किसके तहत? वो जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस के तहत है, जीएसपी के तहत है। ठीक है, with President Trump indicating as much in a letter to the House of Representatives and Senate. देखिए दो यहाँ पे सदन है संसद के अमेरिका के। विद प्रेसिडेंट ट्रंप, ट्रंप जो राष्ट्रपति हैं अमेरिका के, उनके द्वारा एक संकेत दिया गया था as much in a letter to the house, जो रिप्रेजेंटेटिव्स का हाउस है, सीनेट का हाउस है, उसमें एक संकेत दिया था एक पत्र के द्वारा, Washington became the first to pull the trigger. Pull the trigger note कर लीजिए, पुल द ट्रिगर का मतलब नोट कर लीजिए। पुल द ट्रिगर का मतलब है यहाँ पर एक उसने कार्यवाही की है, है ना, यहाँ पर ट्रिगर दबा दिया है, यहाँ पर कार्यवाही की गई है। तो यहाँ उन्होंने संकेत दिया है दोनों हाउस को लेटर लिखते हुए कि वॉशिंगटन बिकेम द फर्स्ट, कि वॉशिंगटन मतलब अमेरिका जो है, वॉशिंगटन देश की राजधानी है, इसका मतलब यहाँ पे अमेरिका की बात की गई है कि अमेरिका जो है वो द फर्स्ट, वो पहला एक राष्ट्र बन गया है to pull the trigger in a long trade stand off. Stand off का मतलब क्या है? स्टैंड ऑफ का मतलब होता है गतिरोध कह सकते हो आप, डेडलॉक कह सकते हो। दो बराबर के ओपोनेंट्स के बीच में होने वाला जो गतिरोध है उसे हम स्टैंड ऑफ के नाम से जानते हैं। ठीक है, लिख लीजिए स्टैंड ऑफ का मतलब क्या है, गतिरोध, डेडलॉक है, जो दो बराबर के जो ओपोनेंट्स हैं उनके बीच में होने वाला जो गतिरोध है उसे हम किस नाम से जानेंगे? उसे हम स्टैंड ऑफ के नाम से जानते हैं। तो जो स्टैंड ऑफ है उस लंबे समय चला रहा ट्रेड, ट्रेड स्टैंड ऑफ है, उसको उस पर कार्रवाई करने के लिए बात की गई है बिटवीन द टू कंट्रीज, दोनों देशों के बीच। India US trade tensions, Bharat और यूएस की जो ट्रेड टेंशंस हैं वो एस्केलेट हुई। एस्केलेट का मतलब बढ़ी है। लास्ट ईयर, पिछले साल, when the US took two consecutive decision, जब यूएस ने दो लगातार डिसीजन लिए थे टू इंक्रीज इंपोर्ट टैरिफ्स। क्या दो डिसीजन लिए थे? इसने कहा था कि भाई हम आयात पर लगने वाला कर जो है वो बढ़ा देंगे। टैरिफ का मतलब टैक्स है, टैरिफ का मतलब क्या है? टैक्स। नोट करते चलिएगा, जो जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स यहाँ पे मिलते जाएं आपको वो आप नोट करते चलिए। तो यहाँ पे कहा गया है कि दोनों मतलब जो टैक्स है इंपोर्ट पर लगना टैरिफ है उसको बढ़ा दिया जाएगा। और ऑन स्टील एंड एल्यूमिनियम, और टैक्स किस पर बढ़ाने की बात है? स्टील और एल्यूमिनियम पर। आगे देखिए, and place, and place India's eligibility for GSP benefits under review. और भारत की जो एलिजिबिलिटी है जीएस, जीएसपी बेनिफिट्स के लिए, कि भारत को वो जीएसपी बेनिफिट्स होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए, भारत को जीएसपी के अंतर्गत लाभ मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए, जो एलिजिबिलिटी है भारत की उसको भी अंडर रिव्यू रख दिया है, उसको भी विचाराधीन कर दिया है। Shortly after, shortly after India said, इसके ठीक बाद में कुछ ही दिन के बाद में इंडिया ने कहा कि भाई it would impose retaliatory tariffs, कि भारत भी प्रतिशोधात्मक, रिटेलिएटरी का मतलब क्या है? बदला लेने की भावना से ओतप्रोत है। रिटेलिएटरी का मतलब प्रतिशोधात्मक है कि भारत जो है रिटेलिएटरी टैरिफ्स इंपोज करेगा। इंपोज का मतलब थोपना है। ऑन इंपोर्ट्स, देखिए ऑन लगता है इंपोज के बाद, क्योंकि जो थोपते हैं चीज़ वो किस पर थोपी गई है उसकी यहाँ पे बात है। तो इंपोर्ट्स पर भारत भी यूएस से, यूएस को जो सामान यहाँ पे इंपोर्ट करना पड़ेगा भारत के द्वारा, उस पर भारत जो है बदले लेने की भावना से टैरिफ लगाएगा फ्रॉम द यूएस, जो import from the US, and even notified the list of items, और यहाँ तक कि भारत ने तो आइटम्स की लिस्ट को भी बता दिया है on which these would apply, जिस पर ये सब टैरिफ्स लागू होंगे। मीनवाइल इसी दरमियान the US stood fast, stood fast का मतलब स्टैंड फास्ट के सेकंड फॉर्म है, इसका मतलब दृढ़ रहना है, अपने स्थान पर अडिग रहना है, स्थिरता बरतनी है, कहीं भी अस्थिर नहीं होना है। तो यहाँ पे यूएस जो है इस दौरान भी एकदम दृढ़ रवैया अपनाए हुए हैं। ऑन नॉट एग्जेम्प्टिंग इंडिया, उसने कहा है कि वो भारत को आ, कोई माफ़ी नहीं देगा फ्रॉम इट्स टैरिफ हाइक, जो उसके कर संबंधी हाइक्स की बात हमने की है, जो टैरिफ संबंधी हाइक की बात है कि हमने जो कर बढ़ाए हैं उसमें भी कोई छूट यहाँ पे नहीं मिलने वाली है। With Mister Trump complaining about India's high import tariff several times, जो कि मिस्टर ट्रंप जो है भारत के उच्च जो इंपोर्ट टैरिफ्स हैं, आयात पर जो कर लगता है भारत के द्वारा, वो काफ़ी बार शिकायत कर चुके हैं इस बारे में। The GSP review however stretched on, GSP review जो है हाउएवर स्ट्रेच्ड ऑन, स्ट्रेच का मतलब एक्सटेंड होता है, फैलना होता है, तो ये जीएसपी रिव्यू है वो फिर भी एक्सटेंड रहा, मतलब ये बढ़ा, बढ़ाया गया इस रिव्यू को, मतलब रिव्यू होगा with the two countries Holding frequent talks to address the concern, दोनों देश जो हैं बार बार में फ्रिक्वेंट टॉक्स आयोजित कर रहे हैं ताकि इस कंसर्न को, इन चिंताओं को एड्रेस किया जा सके। एड्रेस का मतलब यहाँ पे क्या है, टू एड्रेस देखिए वर्ब है और वर्ब के रूप में अगर एड्रेस का प्रयोग है इसका मतलब रिजोल्व करना है, सॉल्व करना है। India for its part postpone the deadline, Bharat ने अपनी तरफ से क्या किया था, पोस्टपोन कर दिया था, स्थगित कर दिया था इस डेडलाइन को। डेडलाइन का मतलब एक अंतिम तारीख, एक अंतिम आ, आपको लिमिट दी गई थी कि इस सीमा तक, इस तारीख तक या फिर इस समय तक आपको ये सब कुछ करना पड़ेगा। तो भारत ने अपनी पोस्टपोन की थी लाइन, डेडलाइन को, कि भारत ने कहा था रिटेलिएटरी टैरिफ टैक्स की हमने बात की थी कि हम भी बदला लेने की भावना से आप पर टैरिफ लगाएंगे, कर लगाएंगे। छः बार भारत इस चीज़ को पोस्टपोन कर चुका है, लेकिन जो लेटेस्ट डेडलाइन है वो अप्रैल फर्स्ट रखी गई है, नवीनतम डेडलाइन है वो अप्रैल फर्स्ट रखी गई है। वॉशिंगटन डिसीजन, वॉशिंगटन का जो डिसीजन है टू रिव्यू इंडिया जीएसपी, कि वो भारत की जीएसपी स्टेटस को फिर से रिव्यू करे, वो कहाँ से निकल कर आया? देखिए स्टेम फ्रॉम दे रखा है, स्टेम फ्रॉम का मतलब कहीं से ओरिजिनेट होना है, कहीं से उद्ग्रहित होना है। तो इंडिया का जो जीएसपी स्टेटस है उसको रिव्यू करने की बात वॉशिंगटन के मन में कैसे आई, अमेरिका का डिसीजन ऐसा कैसे आया, वो हुआ था कंप्लेंट्स मिली थी इनको American medical and dairy industries से। अमेरिका के जो मेडिकल और डेयरी इंडस्ट्रीज है वहाँ से कुछ कंप्लेंट्स प्राप्त हुई थी इसको। बोथ ऑफ विच सेड, दोनों में से बोथ ऑफ विच किसके लिए कहा गया है, इस मेडिकल और डेयरी इंडस्ट्रीज के लिए बात की गई है। दोनों ही जो हैं उन्होंने कहा कि India was not providing equitable reasonable access to its market. इन्होंने कहा कि भारत जो है हमें इक्विटेबल और रीजनेबल एक्सेस नहीं दे रहा अपने मार्केट में, अपने मार्केट में मतलब भारत में अगर हमें जगह बनाने की बात है तो भारत के द्वारा वो प्लेटफॉर्म प्रोवाइड नहीं करवाया जा रहा है। इक्विटेबल का मतलब जस्ट है, एक्सेस के साथ टू का प्रयोग करते हैं, ये काफ़ी बार हम बात कर चुके हैं। चलिए आगे बात करते हैं। India has said it had tried hard to cater to most of the US demands. Bharat ने कहा है कि भाई हमने तो बहुत प्रयास किया है। हार्ड यहाँ पे एडवर्ब है क्योंकि ट्राई की विशेषता बता रहा है और वर्ब की विशेषता बताने वाला शब्द एडवर्ब होता है, ये काफ़ी बार हम बात कर चुके हैं। हार्डली भी एडवर्ब होता है, इन दोनों में डिफरेंस ये है कि हार्डली ना के बराबर या मुश्किल से के अर्थ में आता है, जबकि हार्ड है वो बहुत सख्ती से या जोर से उसके लिए प्रयुक्त होने वाला वर्ड है। तो यहाँ पे भारत ने कहा है कि इसने बहुत प्रयास किया है कैटर टू करने का, कैटर का मतलब है देखभाल करने का, ध्यान रखने का यूएस की डिमांड्स का, एंड रीच एंड अंडरस्टैंडिंग। और काफ़ी हमने प्रयास किया है कि एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो, दोनों देश एक दूसरे की ज़रूरतों को समझे। बट की पॉइंट्स, लेकिन जो वास्तविक बिंदु हैं, जो मुख्य बिंदु हैं, की का मतलब है मुख्य, मेन, जो यहाँ पे मुख्य बिंदु हैं डिफरेंस के, जिसमें अंतर आ रहा है, specially regarding India's cultural concerns, विशेषतया जो भारत की सांस्कृतिक चिंताओं के संदर्भ में है, to do with dairy products. जो डेयरी प्रोडक्ट्स की बात हम करें कि डेयरी प्रोडक्ट्स की जो कंसर्न्स हैं, डू विद डेयरी प्रोडक्ट्स का मतलब डेयरी प्रोडक्ट्स को लेकर जो कल्चरल कंसर्न्स भारत की हैं उसको लेकर could not be accommodated. Bharat ने कहा कि हम ये बात स्वीकार नहीं कर सकते हैं, इस बात को एकोमोडेट नहीं किया जा सकता। गिवन दिस, इसको देखते हुए and the fact that the US has been expressing discontent over India's policies, इस चीज़ को देखते हुए कि फैक्ट है कि यूएस हमेशा एक डिसकंटेंट जाहिर करता रहा है। डिसकंटेंट का मतलब असंतुष्टि है, कंटेंट इसका एंटोनिम है, कंटेंट का मतलब संतुष्टि होता है, कंटेंट का ऑपोजिट डिसकंटेंट है। तो नाराज़गी जाहिर करता रहा है, असहमति जाहिर करता रहा है और इंडियाज़ पॉलिसीज़, भारत की जो नीतियां हैं उसको लेकर to do with, to do with data localisation, कि डेटा लोकलाइजेशन के संदर्भ में अमेरिका ने शिकायत करी है। एफडीआई रूल्स जो हैं ई कॉमर्स को लेकर, एफडीआई क्या होता है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के लिए प्रयुक्त होने वाला टर्म है। तो एफडीआई रूल्स जो ई कॉमर्स में है उसको लेकर अमेरिका डिसकंटेंट जाहिर करता रहा है। The decision to withdraw the GSP status should not come as a surprise. तो जीएसपी स्टेटस को विड्रॉ करने का जो डिसीजन अमेरिका ने लिया है उसको आप इस रूप से नहीं देख सकते कि सरप्राइज है, ये तो एंटिसिपेटेड था, एक्सपेक्टेड था, क्योंकि अमेरिका काफ़ी दिनों से नाराज चल रहा था। The question is how will New Delhi react. लेकिन अब प्रश्न ये उठता है कि कैसे न्यू दिल्ली मतलब भारत कैसे रिएक्ट करने वाला है, ये प्रश्न यहाँ पर उठता है। Allowing the US announcement the commerce ministry was quick. Following the US announcement, इस यूएस अनाउंसमेंट को अनुसरण में, इसको फॉलो करते हुए कॉमर्स मिनिस्ट्री जो है वो काफ़ी जल्दी उसने डाउन प्ले द इम्पैक्ट, इस प्रभाव को इसने डाउन प्ले किया। डाउन प्ले का मतलब है किसी प्रभाव को जो रियल में बहुत इफेक्टिव हो सकता है उसको कम आंक लेना, उसको कमज़ोर समझ लेना। तो इस प्रभाव को कमज़ोर समझ लिया उन्होंने। Saying the GSP benefits amounted to, amount to का मतलब होता है इक्वल टू, बराबर होना। ये कहा है कि जीएसपी बेनिफिट्स जो हैं वो केवल 190 मिलियन डॉलर थे, जबकि इंडिया का जो टोटल एक्सपोर्ट्स अंडर जीएसटी, जीएसपी है यूएस को, वो लगभग 5.6 बिलियन डॉलर था। इन्होंने कहा कि भाई हमें थोड़ा नुकसान कम है, अमेरिका को नुकसान ज़्यादा है। Indian officials have stressed that talks on the issue would still continue during the sixty, sixty day period. और भारतीय अधिकारियों ने तो इस बार भी दबाव दिया है। स्ट्रेस यहाँ पे देखिए वर्ब है, और स्ट्रेस अगर वर्ब के रूप में प्रयुक्त होता है तो इसका मतलब फिर आपको इसके आगे प्रेपोजिशन नहीं लगाना है। अगर स्ट्रेस नाउन होता है और ये दिया हुआ हो कि किस पर स्ट्रेस डाला गया है, किस पर दबाव दिया गया है, तो फिर आपको ऑन का प्रयोग करना पड़ता है। तो भारतीय ऑफिशियल्स जो हैं उन्होंने स्ट्रेस दिया है the talks on the issue, कि इस मुद्दे पर जो बातचीत है वो still continue during the sixty day period, वो 60 दिन के समय सीमा तक जारी रहेगी। After which the GSP decision would come into effect, उसके बाद में जीएसटी डिसीजन जो है वो, अ, इफेक्ट में आएगा, वो लागू होगा। The other option the government can exercise, एक और जो विकल्प गवर्नमेंट के पास है वो ये है कि to impose retaliatory tariffs on US goods की अमेरिका के सामान पर ये प्रतिशोधात्मक कर लगाए। The government's efforts to downplay the impact of the withdrawal of GSP status and express readiness for more talks. Government का जो प्रयास है कि इन्होंने इम्पैक्ट जो पड़ने वाला है विड्रॉल ऑफ जीएसपी का, जीएसपी को विड्रॉ करने का, उसको डाउनप्ले किया है, उसको कम समझा है और इन्होंने अपनी रेडीनेस दिखाई है, बातचीत करने में तत्परता दर्शाई है। However suggest it is not keen to take a decisively strong stance. ये सजेस्ट करता है, ये संकेत देता है कि भारत, ये इट है वो भारत के लिए आया है कि वो कीन नहीं है, वो गहरा उत्सुक नहीं है किस चीज़ को लेकर कि वो डिसाइसिवली मतलब निर्णायक रूप से स्ट्रॉन्ग स्टांस लेने की इसकी मंशा नहीं है। स्टांस का मतलब रवैया, नजरिया होता है।
It bears emphasis that while the actual amounts at stake are relatively small, इसमें इस बात पर भी जोर दिया गया है कि जहां एक्चुअल अमाउंट जो है वो खतरे में, एट स्टेक का मतलब है एट रिस्क, जो एक्चुअल अमाउंट खतरे में है वो बहुत ही कम है। With even India's proposed tariffs on the US amounting to just 900 million dollar, the impact of small industries in the country could nevertheless be significant. इसमें इस बात पर जोर दिया गया है कि एक्चुअल अमाउंट जो रिस्क में है वो रिलेटिवली स्मॉल है। देखिए रिलेटिवली के संदर्भ में ग्रामर की बात प्रश्न पूछा जाता है आपसे एग्जाम में, रिलेटिवली में डिग-, आपको डिग्री कौन सी लगानी है, तो यहाँ स्मॉल है जो डिग्री पॉजिटिव बता रहा है, तो रिलेटिवली और इसके साथ साथ एक वर्ड कंपैरेटिवली हो सकता है, दोनों के साथ डिग्री पॉजिटिव आती है। अगर आपको एग्जाम में कंपैरेटिव डिग्री दे रखी हो तो इसको आप गलत मान लीजिएगा। इसके बाद देखिए यहाँ कहा गया है कि जो रिलेटिवली स्मॉल है, जो एक्चुअल अमाउंट है, with, with, uh, even India's proposed tariffs on the US amounting to just 900 million dollar, इसमें कहा गया कि भारत का जो प्रस्तावित टैरिफ्स है यूएस पर, कि यूएस पर जो कर लगाएगा वो लगभग 900 मिलियन डॉलर के करीब होगा। The impact on small industries, फिर भी जो लघु उद्योगों पर इंपैक्ट है, प्रभाव है, could nevertheless be significant. Nevertheless है वो यट का सिनोनिम है, फिर भी का मीनिंग देता है, ये फिर भी एक सिग्निफिकेंट हो सकता है, महत्वपूर्ण हो सकता है। Export bodies have already said, जो एक्सपोर्ट निकाय हैं, जो एक्सपोर्ट की निगरानी रखते हैं, उन्होंने पहले ही कहा है कि that such industries would lose their market share in the US. किस प्रकार की इंडस्ट्रीज, मतलब स्मॉल इंडस्ट्रीज जो हैं वो अपना मार्केट शेयर यूएस में खो देंगी विदाउट फिस्कल सपोर्ट, यदि उनको वित्तीय सहायता नहीं मिलती है, to maintain them maintain their edge. क्यों? To support, to help them maintain their edge. Maintain their edge का मतलब है अपने सक्सेस को बनाए रखना, अपने ओहदे, अपने कद, अपनी स्थिरता बनाए रखना, संतुलन बनाए रखना। यदि इनको फिस्कल सपोर्ट नहीं मिलता है संतुलन बनाने के लिए तो फिर ये वहां पर अपना मार्केट खो देंगे। इन इट्स एब्सेंस, इसके अनुपस्थिति में orders meant for India could go to the other GSP countries. हो सकता है कि भारत जो है दूसरे देशों के जो जीएसपी कंट्रीज हैं, जो दूसरे देश इस प्रकार का जीएसपी को क्षेत्र में भारत को लेकर आता है, उसकी ओर इसका झुकाव हो जाए। Signs of which are already evident, और जिसके संकेत हैं पहले से ही स्पष्ट हैं, सामने हैं, ऑब्वियस हैं, साक्ष्य के रूप में है। एविडेंट का मतलब साक्ष्य, सबूत या ऑब्वियस कह सकते हैं। तो ये आज पहला एडिटोरियल हमने दिया है। दूसरा एडिटोरियल और एक और वीडियो के जरिए आप तक पहुंचा दिया जाएगा। Thanks a lot for watching this one. See you tomorrow with the new editorial session. Till then, goodbye.